इतनी सारी देशी गाएं हैं ये देखें आप इस गाएंगों की सारी कि सब्सक्राइब बड़ी गौशाला हर्याना के छोटा उचाना के नाम से जो की जीन दिश्टिक में पड़ती है यहाँ पर आप देख सकते हो हजारों की संख्या में देशी गाएं आपको नजर आएंग सारी कि सारी देशी गाएं हैं संख्या इतनी है दोस्तों कि सायद ही आपने अपने जीवन में इतनी सारी देशी गाएं को देखा होगा यहाँ पर आपको एक से एक नंदी महराज और एक से गाएं देखने को मिलेंगी इस गौशाला की शब्षे वड़ी खास बात ये है द इस्वर्थ भाव से गव माता को यहां पर रखा जाता है अभी इन गव माताओं को एक बाड़े से दूसरे बाड़े में लेकर के जाया जा रहा है यह देखे आप भारत की सबसे बड़ी गवशालाओं में इस गवशाला का नाम आता है चोटी उचानी जो की जीन डिस्टिक म की खतम नहीं हुई है यहां पर आठ हजार के करीव गोवंश बताए जा रहे हैं जितनी शंख्या इस गवशाला में हमें देखने को मिली है शायद ही किसी गवशाला में इतनी संख्या में देशी गाएं आपको दिखाई देगी यहां पर इस गवशाला में दोस्तों सारी क सारी गायों को दूसरे बाड़े में रखा गया है हांच खड़े हो जागे गोपालक भाई गोपालक भाई बोल रहे हैं कि हम यहाँ पर निश्वार्त बाउस से गायों की सेवा करते हैं यह देखे आप अभी संख्या देखे आप पीछे से भी गाया आ रही है उदर से यह दे कि आप उदर से भी सारी की सारी गाये आपको यहाँ पर दिखाई देगी जो की अभी चारे के लिए इनको दूसरे बाड़े में ले जाया जा रहा है इतनी संख्या अभी तक मैंने अपने जीवन में किसी गौशाला की नहीं देखी है दोस्तों इतनी संख्या में देख कर कि जब मैंने इन गौशाला को देखा तो मुझे भी खुद आश्चरिया हुआ कि एक गौशाला में इतनी गायें भी हो सकती है दोस्तों यह गौशाला आज पहली बार मैं अपने इस पेज पर आप सब को दिखा रहा हूं जो कि मेरे जीवन का सबसे अनमोल तवफा है आज झाला आप सबस्स्सक्राइए